So guys welcome back to Micro Classes. CTET July 2024 के लिए हमारी रेगुलर क्लासेस चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है English Pedagogy. English की ये सत्रहवीं क्लास है। आज का हमारा टॉपिक रहेगा Reading Skill क्या होता है। लैंग्वेज की स्किल आजकल हम पढ़ रहे हैं, लिंग्विस्टिक स्किल जो होती है। आज हम Reading Skill की बात करेंगे, कितने प्रकार की रीडिंग होती है और कैसे हम बच्चों में Reading Skill का विकास करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगर हम ctet की बात करें तो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं ctet में। इसी के साथ ही हम इस सेशन के लास्ट में यह भी देखेंगे कि इस टॉपिक से ctet में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार-बार पूछे जा रहे हैं, वह भी हम इस सेशन के लास्ट में कवर कर लेंगे। तब Reading Skill जिसे हम बोलते हैं पठन कौशल, तो अगर कोई बोल बोल कर कोई लिखित सामग्री पढ़ रहा है उस क्रिया को हम पठन बोलते हैं, रीडिंग बोलते हैं। रीडिंग मतलब कुछ छपा हुआ पढ़ना। अगर आप कुछ छपा हुआ पढ़ रहे हैं उसे हम बोलते हैं reading. Recitating a written material is called reading. Recitating मतलब बोलना, कोई रिटन मटेरियल को आप बोल रहे हैं, क्या लिखा हुआ है, उस प्रक्रिया को हम Reading Skill बोलते हैं। These are important in reading skill. तो ये जो चीज़ें लिखी हुई हैं ये आपकी Reading Skill में इंपॉर्टेंट होती हैं, ये चीज़ें महत्वपूर्ण होती हैं जब आप पढ़ते हैं। रीडिंग करते टाइम इन चीज़ों का हमें ज़्यादा ध्यान रखना होता है। मीनिंग मेकिंग सबसे इंपॉर्टेंट होता है, मीनिंग मेकिंग। जब आप पढ़ रहे हैं तो पढ़ते टाइम आप अर्थ भी निकालते चलें, जिस चीज़ को आप पढ़ रहे हैं अर्थ भी आपको निकालना होता है। ऐसा नहीं होता बस आप छपा हुआ बोलते चल रहे हैं, मीनिंग मेकिंग होता है। कंप्रहेंशन मतलब समझ, वही बात आ जाती है, जो चीज़ लिखी हुई है उसकी आप समझ करते हुए चल रहे हैं, उसका अर्थ निकालते हुए और उस अर्थ को समझते हुए चल रहे हैं आप। रीडिंग विद अंडरस्टैंडिंग, इसका मतलब भी यही होता है। रीडिंग विद अंडरस्टैंडिंग मतलब समझते हुए आप पढ़ रहे हैं, तब समझ के साथ पठन, आप आम भाषा में इसे ये कह सकते हैं, समझ के साथ पठन। समझ के साथ जो पठन होता है वो इम्पोर्टेंट होता है Reading Skill में। गैदरिंग मीनिंग इन कॉन्टेक्स्ट, ये भी वही बात हो जाती है, संदर्भ में हम अर्थ ग्रहण कर रहे हैं, कॉन्टेक्स्ट में मीनिंग ग्रहण कर रहे हैं, मीनिंग, मीनिंग निकाल रहे हैं जो चीज़ लिखी हुई है। मीनिंग मेकिंग इसका मतलब है इंपॉर्टेंट होती है, पढ़ते टाइम अर्थ निकालना इंपॉर्टेंट होता है। To develop reading skill we should give students opportunities to read. Important point है, आसान सी बात है ये कि अगर आप बच्चों के रीडिंग कौशल का विकास करेंगे, Reading Skill का विकास करेंगे, तो आप क्या करेंगे, बच्चों को पढ़ने के अवसर देंगे, आसान सी बात है। लिटरेचर फॉर रीडिंग, अच्छा literature for children, stories, poems are important at primary level while teaching reading. जब आप बच्चों को प्राइमरी लेवल पर एक से आठ तक पढ़ना सिखा रहे हैं, तब जो बाल साहित्य होता है, लिटरेचर होता है, कहानियाँ होती हैं, कविताएं होती हैं, उनका आप ज़्यादा प्रयोग करते हैं। A primary teacher should introduce reading through picture book. एक जो प्राइमरी स्कूल का शिक्षक है वह अपने बच्चों को रीडिंग पढ़ाना चाहता है, रीडिंग की शुरुआत करना चाहता है, तब उसे किस किताब से शुरुआत करनी चाहिए? तो पिक्चर बुक से, कि जिस बुक में पिक्चर हो और बच्चों से कहना चाहिए कि ये जो पिक्चर है इनको नरेट कीजिए, इनके बारे में अपने शब्द बताइए, इन पिक्चर में आप जो जो चीज़ देख रहे हैं उसके बारे में कुछ बोलिए। तो वहाँ से बच्चों का एक पढ़ने की आदत पड़ती है, किताब देखकर बोलने की आदत पड़ती है। तो हमें अगर छोटे बच्चे हैं, हम उन बच्चों को इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं रीडिंग से, तब एक पिक्चर बुक से हमें करना चाहिए। Types of reading skill. अब Reading Skill के टाइप्स की बात कर लेते हैं। दो तरह की रीडिंग होती है, loud reading and silent reading. Loud reading में तो हम बोल बोल कर पढ़ते हैं, Silent Reading में हम मन मन में पढ़ते हैं। तो ये भी चार प्रकार की होती है और ये भी तीन चार प्रकार की होती है। अब इनकी बात कर लेते हैं क्या क्या होता है। सबसे पहला Loud Reading, जिसे हम अलाउड रीडिंग भी बोल देते हैं, रेसिटेशन रीडिंग भी बोल देते हैं, अलग अलग नाम होता है ये। Loud Reading क्या होता है? बोल बोल कर कुछ पढ़ना। जब आप बोल रहे हैं और ध्वनि हो, साउंड आप प्रोड्यूस करें, उस प्रक्रिया को हम बोलते हैं loud reading. A reading with sound is called loud reading. It improves pronunciation, it facilitates confidence and remove hesitation. तो Loud Reading का क्या फ़ायदा होता है? एक तो हमारी प्रोनाउंसिएशन सुधर जाती है और हमें कॉन्फिडेंस आ जाता है, हमारी हेजिटेशन कम हो जाती है। Loud Reading का प्रयोग इस वजह से किया जाता है। Loud Reading हमारी चार तरह की होती है। Model Reading, जब कोई टीचर Loud Reading करता है, किसी पाठ को कोई टीचर पढ़ता है, उसे हम Model Reading बोलते हैं। Model Reading क्यों? क्योंकि टीचर गलतियां नहीं करता है पाठ को पढ़ते टाइम, अक्सर वह शुद्ध रूप में पाठ को पढ़ता है, इस वजह से हम उसे Model Reading बोलते हैं। नेक्स्ट है Imitation Reading. जब बच्चे उस पाठ को पढ़ते हैं, एक बार पाठ टीचर ने पढ़ लिया है, उसके बाद सेम चैप्टर को बच्चे पढ़ेंगे, तो जब बच्चे उसी चैप्टर को पढ़ेंगे उस प्रक्रिया को हम बोलते हैं model reading, sorry imitation reading. Imitation से मतलब होता है अब बच्चे टीचर की नकल करेंगे, टीचर को इमिटेट करने की कोशिश करेंगे। Individual Reading का मतलब होता है जब एक पर्सन कोई चीज़ पढ़ता है उसे हम Individual Reading बोलते हैं। Group Reading क्या होता है? जब एक से ज़्यादा पर्सन, एक से ज़्यादा बच्चे किसी चीज़ को पढ़ते हैं उसे Group Reading बोलते हैं। तो ये आसान से पॉइंट है। नेक्स्ट है हमारा Silent Reading. ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन ctet पूछता है। Silent Reading मतलब अगर आप कोई चीज़ पढ़ रहे हैं और कोई ध्वनि ना हो, उस प्रक्रिया को हम Silent Reading बोलते हैं, उस प्रोसेस को। Silent Reading क्या होता है? साउंडलेस रीडिंग होता है। Silent reading sound soundless reading, उसमें साउंड नहीं होता। जैसे आप लाइब्रेरी वगैरह में जाकर पढ़ते हैं तो वो Silent Reading होता है।
फर्स्ट पॉइंट है इसमें, a soundless reading is called silent reading. No movement in tongue and lips is done during that. तो साउंड जो हमारी Silent Reading होती है उसमें हमारी जीभ और होठ, लिप एंड टंग में कोई भी मूवमेंट नहीं होता, कोई भी गति नहीं होती। It is more effective in senior classes. देखो जो Silent Reading है वो सीनियर क्लासेज में ज़्यादा इफेक्टिव है, एट्थ क्लास से ऊपर में। क्यों? अगर छोटे बच्चों से हम कहेंगे कि आप Silent Reading कीजिए तो उनका मन इधर उधर बहक जाएगा, वे ज़्यादा देर किताब नहीं पढ़ पाएंगे। बड़े बच्चे Silent Reading कर लेते हैं, उनका ध्यान बुक में बना रहता है। It is done to infer underline underlying meaning and understand the gist of the written text. तो जो Silent Reading हम करते हैं वो गहन अर्थ समझने के लिए, जो लिखित सामग्री है उसका पूरा अर्थ समझने के लिए करते हैं। इसके अलावा जो Loud Reading थी वो हम क्यों करते हैं? हेजिटेशन दूर करने के लिए, अपनी स्पीकिंग सुधारने के लिए हम Loud Reading करते हैं। लेकिन Silent Reading हम क्यों करते हैं? जो रिटन टेक्स्ट है उसका गहन छुपा हुआ पूरा अर्थ समझने के लिए करते हैं। इन दोनों में ही अंतर है। इट इम्प्रूव्स कंप्रहेंशन. कंप्रहेंशन समझ, हमारी जो समझने की क्षमता है उसको इम्प्रूव करता है ये, क्योंकि हम क्या करते हैं Silent Reading में उसका अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं लिखित सामग्री का। जब हम अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं उससे हमारी जो समझ होती है, कॉम्प्रहेंशन होती है, वो विकसित होती है। It improves ability to focus. तो Silent Reading हमारी फोकस करने की एबिलिटी को भी इम्प्रूव करता है। Silent Reading जो होती है कई तरह की होती है हमारी, intensive reading, extensive reading and rapid reading. Rapid reading भी दो तरह की होती है, आप इन्हें देख लेते हैं Silent Reading को कितने तरह की होती है। सबसे पहले Intensive Reading, जिसे हम सीरियस रीडिंग भी बोल देते हैं, गंभीर वाचन। जब हम किसी चीज़ को पढ़ते हैं, पूरा ध्यान से पढ़ते हैं, उसका पूरा अर्थ ग्रहण करने के लिए, एक एक बात उसके बारे में समझने के लिए, उस प्रक्रिया को, उस प्रोसेस को हम बोलेंगे Intensive Reading. Intensive Reading मतलब पूरे ध्यान से उस जो हमारी लिखित सामग्री है उसका पूरा अर्थ समझने के लिए जिस रीडिंग का हम प्रयोग करते हैं वो Intensive Reading होता है। जब आप कोई नोटिस पढ़ते हैं वो Intensive Reading होता है। जब आप अपने एग्जाम के लिए कोई लॉन्ग क्वेश्चन तैयार करते हैं या शॉर्ट क्वेश्चंस की सीरीज करते हैं वो Intensive Reading होता है। Intensive Reading में हम क्या करते हैं, पूरा ध्यान से एक एक शब्द का अर्थ समझते हुए चलते हैं। Intensive reading is done for gathering information. तो जानकारियों को इकट्ठा करने के लिए हम Intensive Reading का यूज करते हैं। It is done to infer the underline meaning and deep understanding of the text. जो हमारा रिटन टेक्स्ट है, लिखित सामग्री है, उसकी डीप अंडरस्टैंडिंग के लिए या फिर डीप जिस्ट के लिए, डीप अंडरस्टैंडिंग मतलब उसका पूरा मीनिंग समझने के लिए हम Intensive Reading का यूज करते हैं। तो Intensive Reading का यूज क्यों करते हैं हम? जो लिखित सामग्री हमारी रिटन टेक्स्ट है उसका पूरा अर्थ समझना है हमें, पूरा जो भी उसका अर्थ हो सकता है, जितने भी कॉन्टेक्स्ट में वो बात कही गई है उसका पूरा अर्थ समझना है हमें।
लाइक हम कोई नोटिस पढ़ते हैं या एग्जाम के लिए पढ़ते हैं या कोई रिपोर्ट पढ़ते हैं हम, वो हमारा Intensive Reading होता है। It develops critical thinking. Intensive reading हमारी क्रिटिकल थिंकिंग, विश्लेषणात्मक शक्ति का विकास करता है, क्योंकि हम जब पूरे ध्यान से पढ़ते हैं तो हमारी जो थिंकिंग होती है, क्रिटिकल थिंकिंग होती है, वो इम्प्रूव हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा इट इंक्लूड्स डिटेल कंसंट्रेशन। जो Intensive Reading है इसमें हमें कंसंट्रेशन अपना पूरा ज़्यादा बनाना पड़ता है, कंसंट्रेशन ज़्यादा रखना पड़ता है। डिटेल का मतलब ज़्यादा, कंसंट्रेशन मतलब पूरा ध्यान हमें वहाँ पर पढ़ते टाइम रखना पड़ता है। तो ये कुछ इसकी विशेषताएं होती हैं Intensive Reading की कैरेक्टरिस्टिक्स। नेक्स्ट है हमारा एक्सटेंसिव रीडिंग। तो एक्सटेंसिव रीडिंग क्या होता है? जब आप मज़े के लिए कोई चीज़ पढ़ते हैं, ऐसे ही आनंद प्राप्त करने के लिए, वो आपका एक्सटेंसिव रीडिंग होता है। एक्सटेंसिव रीडिंग में आप पूरा ध्यान से उस चीज़ को नहीं पढ़ते, बस हल्का सा अर्थ समझने के लिए पढ़ते हैं। जैसे आप कोई कहानी पढ़ रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, तो आप पूरा ध्यान से नहीं पढ़ेंगे, आप उसे पूरा समझने के लिए नहीं पढ़ेंगे, हल्का फुल्का सा आपके बात समझ में आ जाए वो सामने वाला क्या कहना चाह रहा है, वो एक्सटेंसिव रीडिंग होता है। It is done for pleasure and to have general understanding of the text. देखो, जनरल अंडरस्टैंडिंग या फिर जिस्ट के लिए तो हम एक्सटेंसिव रीडिंग का यूज करते हैं, और डीप अंडरस्टैंडिंग के लिए इंटेंसिव का ध्यान रखना। जनरल अंडरस्टैंडिंग से मतलब हम आसान सा उसकी जनरल सामान्य सी बात समझना चाहते हैं कि ये तथ्य है, ये जो पैराग्राफ है ये क्यों लिखा हुआ है, तो उसकी जनरल सी आसान सामान्य सी बात समझने के लिए हम एक्सटेंसिव रीडिंग करते हैं। लेकिन पूरा गहन गंभीर पूरे तथ्य समझने के लिए हम डीप अंडरस्टैंडिंग के लिए Intensive Reading करते हैं। एक्सटेंसिव रीडिंग हमारे प्लेजर के लिए की जाती है, आनंद प्राप्त करने के लिए। जैसे कोई मैगजीन पढ़ना, जोक्स पढ़ना, कोस हमारी जो कॉमिक्स होती है वह पढ़ना, शॉर्ट स्टोरी पढ़ना, नोवेल पढ़ना एक्सटेंसिव रीडिंग में आता है। It is done to take pleasure while reading. तो हम आनंद प्राप्ति के लिए, आनंद की अनुभूति के लिए एक्सटेंसिव रीडिंग का यूज करते हैं। नेक्स्ट है हमारा Rapid Reading. तीसरे प्रकार की अगर हम Silent Reading की बात करें वो Rapid Reading होता है। जब हम किसी लिखित सामग्री को पूरी स्पीड से पढ़ते हैं, तेजी तेजी से पढ़ते हैं, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं rapid reading. To read quickly is called rapid reading. Rapid मतलब तेजी से, तो Rapid Reading में हम क्या करेंगे, तेजी से पढ़ेंगे किसी चीज़ को। It is done for seeking information और डिटेल्स। Rapid Reading हम क्यों करते हैं, किसी लिखित सामग्री में से हम कुछ चीज़ ढूंढना चाहते हैं, मतलब उसके बारे में पूरा नहीं समझना चाहते, बस तेज़ी से उसे पढ़ना चाहते हैं, या तो हल्का सा उसके बारे में समझना चाहते हैं हम, या फिर ये चाहते हैं कि कुछ चीज़ ढूंढ रहे हैं हम उसमें से, तब करते हैं। जो हमारी Rapid Reading होती है वो एक्सटेंसिव रीडिंग की तरह ही होती है बिल्कुल। पेपर में आप ये मानकर चलिए एक्सटेंसिव रीडिंग आपकी Rapid Reading होती है, लेकिन इसमें हम थोड़ा सा तेज पढ़ते हैं एक्सटेंसिव रीडिंग से। समझ पाए आप Rapid Reading क्या होता है? तेजी से जब आप कोई चीज़ पढ़ते हैं वो Rapid Reading हो जाएगा। Rapid Reading दो तरह की होती है, स्कैनिंग और स्कीमिंग।
Skimming and Scanning. हमारी सबसे पहले स्कीमिंग की बात कर लेते हैं। Skimming reading, इस स्कीमिंग में हम क्या करते हैं, किसी चीज़ को तेज़ी से पढ़ते हैं सिर्फ उसका अर्थ समझने के लिए कि हल्का सा हमारी समझ में आ जाए ये होता क्या है। तो जनरल आइडिया या जनरल जिस्ट के लिए उसका मेन आइडिया हम प्राप्त करने के लिए जो चीज़ पढ़ते हैं वो होता है स्कीमिंग। कोई स्टोरी पढ़ रहे हैं हम, कोई चैप्टर पढ़ रहे हैं, ये पता करने के लिए ये किस बारे में है, इसने क्या क्या बातें कही गई हैं, तेज़ी से जब हम उसे पढ़ते हैं वो स्कीमिंग होता है। To read something faster to know what is this about. अगर हम किसी चीज़ को तेज़ पढ़ रहे हैं ये जानने के लिए कि ये पैराग्राफ किस चीज़ के बारे में लिखा हुआ है, वो स्कीमिंग है। It is use to get main और जनरल आइडिया या फिर general gist of the text. जो हमारे उसका मेन आइडिया है लिखित सामग्री का कि वो किस बारे में लिखी हुई है, या हल्का सा जनरल सा आइडिया है, वो लेने के लिए हम स्कीमिंग का यूज करते हैं। हम अगर हम किसी डॉक्यूमेंट को रिव्यू करते हैं तो वो स्कीमिंग कहलाता है। हमारे पास कोई फाइल आती है, बच्चों ने फाइल बनाई है, आप उसे रिव्यू करते हैं कि क्या ये फाइल ठीक है, क्या ये फाइल अपने उद्देश्यों की पूर्ति करती है, तो आप उसे ध्यान से तो नहीं पढ़ेंगे एक एक लाइन को, स्कीमिंग करेंगे, तेज़ी से आप पढ़ेंगे, पेज पलटते रहेंगे, एक बार हल्की सी नज़र मारते रहेंगे क्या क्या उसमें लिखा हुआ है, तो स्कीमिंग होता है। अब स्कैनिंग क्या होता है? स्कैनिंग का मतलब होता है कोई एक विशेष चीज़ ढूंढना, किसी एक विशेष चीज़ पर जाना। सबसे ज़्यादा तेज़ हम स्कैनिंग में पढ़ते हैं, कोई एक विशेष चीज़ ढूंढते हैं इसमें हम। जैसे लिस्ट में आप अपना नाम ढूंढ रहे हैं तो वो स्कैनिंग है, उसके लिए आप स्कीमिंग नहीं करेंगे। स्कीमिंग में तो आप पूरा पढ़ते हुए चलेंगे तेज़ी से, स्कैनिंग में आप छोड़ते हुए चलेंगे, बस कोई एक मेन पॉइंट ढूंढेंगे कहाँ पर आपको आना है। लिस्ट में अपना नाम ढूंढ रहे हैं, अपनी रैंक ढूंढ रहे हैं आप, या फिर आपके पास रेलवे टिकट है उसमें आप फेयर ढूंढ रहे हैं कि ये टिकट कितने रुपए का है। तो वो कोई एक स्पेसिफिक चीज़, स्पेसिफिक चीज़, कोई एक विशिष्ट चीज़, कोई एक विशेष तथ्य है कहीं पर ढूंढने के लिए हम स्कैनिंग करते हैं। To read something fastest to come to a specific point. जब हम किसी एक स्पेसिफिक पॉइंट को ढूंढना चाहते हैं तो हम स्कैनिंग का यूज करते हैं। In this reading we skip unimportant words and pay attention on specific information. आलतू फालतू के जो शब्द होते हैं उन्हें हम छोड़ देते हैं। जैसे एक लिस्ट बनी हुई है ऐसे और आप अपना नाम ढूंढ रहे हैं, तो आप ध्यान से इस लिस्ट को थोड़ी पढ़ते आएंगे, हल्का हल्का सा नज़र मारते हुए आएंगे कहाँ पर कहाँ पर अच्छा ये मेरा नाम रहा, तो आप ऐसे ढूंढ लेंगे। तो ये क्या स्कैनिंग है, आलतू फालतू की चीज़ें आप छोड़ देते हैं इसमें और मुख्य बात पर ध्यान लगाते हैं। इसमें स्कैनिंग क्या होता है, finding your name in the list scanning है। Looking at your ticket to see fare scanning है। लिस्ट में आप अपना नाम ढूंढ रहे हैं, रेलवे टिकट पर आप वो ढूंढ रहे हैं कितने रुपए का टिकट है ये। To see your rank against your name, अपने नाम के आगे अपनी रैंक देख रहे हैं, वो स्कैनिंग है। To find out someone's phone number in the list, किसी लिस्ट में से आप किसी का नंबर ढूंढ रहे हैं, मोबाइल नंबर, तो वो स्कैनिंग है। अब देखो इस हमारी स्कीमिंग और स्कैनिंग में क्या डिफरेंस होता है।
स्कीमिंग तो होता है हमारा ये जानना कि ये जो लिखित सामग्री है, ये नोट्स बने हुए हैं, ये किस बारे में बने हुए हैं। स्कैनिंग ये होता है हम किसी विशेष चैप्टर पे जा रहे हैं कि तीसरा पार्ट कहाँ से शुरू हो रहा है, तो हम दमादम पेज पलट रहे हैं और देख रहे हैं कहीं तीसरा पार्ट शुरू तो नहीं हो गया। तो कोई चीज़ ढूंढने के लिए हम स्कैनिंग करते हैं, हल्का सा अर्थ समझने के लिए स्कीमिंग करते हैं। नेक्स्ट है, यही हमारी बात दोबारा आ जाती है। नेक्स्ट क्या है ये कि Types of Reading Skill, ये अभी मैंने आपको बताया है। Loud Reading, Silent Reading. तो Loud Reading चार तरह की होती है। टीचर पढ़ता है उसे Model Reading बोलते हैं, बच्चे पढ़ते हैं Imitation Reading बोलते हैं, एक बच्चा पढ़ता है Individual Reading, एक से ज़्यादा बच्चे पढ़ते हैं तो Group Reading. Silent Reading क्या होता है? Intensive Reading का मतलब होता है हम किसी चीज़ को पूरा समझने के लिए पढ़ रहे हैं, उसका पूरा अर्थ क्या है, जैसे कि पेपर वगैरह की तैयारी करते हैं। Extensive Reading हम मनोरंजन के लिए पढ़ रहे हैं, पूरा नहीं समझना, हम मनोरंजन के लिए पढ़ रहे हैं, कोई नोवेल वगैरह कोई स्टोरी पढ़ते हैं हम। Rapid Reading किसी चीज़ को तेज़ी से पढ़ रहे हैं। स्कीमिंग क्या होता है, हम उसका अर्थ निकालने के लिए पढ़ रहे हैं, कोई चीज़ हम पढ़ रहे हैं और ये समझना चाहते हैं वो किस बारे में लिखी हुई है। स्कैनिंग क्या होता है, हम किसी एक विशेष बिंदु पर स्पेसिफिक चीज़ को ढूंढ रहे हैं लिखित सामग्री में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम मेथड्स की, जिसके द्वारा हम बच्चों की पढ़ना सिखाते हैं, बच्चों की रीडिंग स्किल्स को इम्प्रूव करते हैं। सबसे पहले Alphabetic Method. Alphabetic Method क्या होता है, इसमें हम बच्चों को अल्फ़ाबेट को रटाते हैं, जो लेटर्स होता है उन्हें रटाते हैं। और जब बच्चे लेटर्स को रट लेते हैं, ए बी सी डी याद कर लेते हैं, उसके बाद हम लेटर्स को आपस में जोड़ जोड़ कर कोई वर्ड बनाते हैं और वर्ड को पढ़ना सिखाते हैं, जैसे ball, P E N pen, R A T rat, इस तरह से ये हमारा Alphabetic Method होता है। इसी के द्वारा आपने भी पढ़ना सीखा होगा। पहले हम लेटर्स रटाएंगे बच्चों को, अल्फ़ाबेट रटाएंगे, ए बी सी डी रटाएंगे, उसके बाद जो लेटर्स हैं हमारे उन्हें आपस में जोड़ जोड़ कर वर्ड बनाना सिखाएंगे। नेक्स्ट है हमारा लुक एंड से मेथड, इसे हम वर्ड मेथड भी कह देते हैं। इसमें हम बच्चों को कोई चित्र दिखाते हैं, बच्चों से पूछते हैं कि आप इस चित्र में किस चीज़ को देख रहे हैं। बच्चे बोलेंगे जी हम कैट देख रहे हैं। टीचर पूछेगा क्या देख रहे हैं आप, बच्चे बोलेंगे कैट। टीचर बोलेगा क्या, बच्चे बोलेंगे कैट। तो हम क्या देख रहे हैं, कैट देख रहे हैं। उसके बाद टीचर बोर्ड पर लिख देगा उस शब्द को जो बच्चे बोल रहे हैं। हम क्या देख रहे हैं, कैट, सी ए टी कैट, क्या कैट, क्या cat, C A T cat, C A T cat. इस तरह से टीचर बच्चों को पढ़ना सिखाता है। तो इस तरह से बच्चे पढ़ना सीख लेंगे, ये सी होता है, ये ए होता है, ये टी होता है और इसे कैट बोलते हैं। तो बच्चे इस तरह से पढ़ना सीख लेंगे। Phonetic Method क्या होता है, इसमें हम सिमिलर साउंड को एक साथ बच्चों को पढ़ाते हैं। जो एक जैसे साउंड होते हैं वे एक साथ रख देते हैं हम और बच्चों को पढ़ाते हैं। जैसे cat, sat, bat, mat, rat, ball, fall, toll, इस तरह से इसे फाल बोलें चाहे कुछ बोलें, बॉल, फाल, टोल। तो ये सारी चीज़ें हम एक जैसे साउंड जो होते हैं उन्हें एक साथ पढ़ाते हैं।
नेक्स्ट है हमारा Pre-reading activities. बच्चों को आप पढ़ना सिखा रहे हैं तो पढ़ने की शुरुआत से पहले आप किस प्रकार की एक्टिविटी कराते हैं या जो गतिविधियां कराते हैं उनका क्या अर्थ होता है। मैं बच्चों को अभी पढ़ाना शुरू करना चाहता हूँ, मैं एक टीचर हूँ और मैं क्या चाहता हूँ कि बच्चों की Reading Skill इंप्रूव हो जाए। उसके लिए मैं क्लासरूम में कोई मेथड वगैरह को यूज करूँगा और उस मेथड वगैरह को यूज करने से पहले या बच्चों को पढ़ाना या जो पढ़ना रीडिंग पढ़ना सिखाने से पहले हल्की फुल्की जो एक्टिविटी करता हूँ मैं, एक दो बातचीत करता हूँ बच्चों के साथ, वो Pre-reading activities होता है। पढ़ने से पहले की एक्टिविटीज़, उनका क्या मतलब होता है। These activities are done just before reading practice session. जो बच्चों का रीडिंग प्रैक्टिस सेशन होगा ना उससे पहले होती हैं ये। These helps introducing the students to the reading. अब इसके द्वारा क्या होता है, हम बच्चों को रीडिंग के साथ इंट्रोड्यूस कर देते हैं, रीडिंग के साथ जोड़ देते हैं। बच्चों को पता चल जाता है कि अब हम रीडिंग करने वाले हैं, हमारा टीचर हमें हमसे रीडिंग कराने वाला है, पढ़ पढ़ना सिखाने वाला है हमारा, पढ़ना मतलब लिखा हुआ छपा हुआ पढ़ना सिखाने वाला है। These helps motivating the learners. यहाँ पर टीचर बच्चों को रीडिंग के लिए मोटिवेट भी कर सकता है। These helps connecting their previous knowledge to new. तो यहाँ पर टीचर क्या करता है, बच्चों की प्रीवियस नॉलेज को नई से जोड़ सकता है। तो ठीक है, रीडिंग सेशन से पहले जो थोड़ी बहुत बातचीत एक शिक्षक बच्चों के साथ करता है या जिसे हम बोल देते हैं Pre-reading activities, उनके द्वारा क्या होता है, बच्चे मोटिवेट हो जाते हैं, बच्चों की प्रीवियस नॉलेज नई से जुड़ जाती है, बच्चों को पता चल जाता है कि अब हम पढ़ने वाले हैं। तो ये चीज़ें बच्चों की जनरल सी उनकी प्रॉब्लम सी हल्की सोल्व हो जाती है। अब बात कर लेते हैं हम, हमारा जो ये टॉपिक है इस टॉपिक से ctet के पेपर में किस किस तरह के कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, which one of the following is most important in developing reading skill at primary level. देखो प्राइमरी लेवल पर आप बच्चों की रीडिंग स्किल्स को इम्प्रूव करना चाहते हैं, बच्चों को आप पढ़ना सिखाना चाहते हैं, रीडिंग करना सिखाना चाहते हैं प्राइमरी लेवल पर, तब आप क्या करेंगे। Ability to read phrases correctly, मतलब बच्चों को आप फ्रेज जो वाक्य वगैरह लिखे हुए हैं उन्हें सही सही पढ़ना सिखाएंगे। तो करेक्टली तो नहीं सिखाते हम, तो बच्चों की प्रैक्टिस कराते हैं, धीरे धीरे बच्चे करेक्टली पढ़ना खुद सीख जाते हैं। Ability to comprehend the text already read, ये हो सकता है, इसका ये बी वाला सही हो सकता है। इसका मतलब क्या है, जो टेक्स्ट आपने अभी भी पढ़ा है अब उसका अर्थ निकालिए, मतलब बच्चे अर्थ निकाल रहे हैं और पढ़ने में अर्थ निकालना इंपॉर्टेंट होता है। मैंने क्या कहा था, पढ़ने में कॉम्प्रहेंशन, जिसे हम कॉम्प्रहेंड भी कह देते हैं, कॉम्प्रहेंशन इंपॉर्टेंट होता है। ओनली, ओनली वाला ctet में कभी भी सही नहीं होता। Only knowing the correct order, ये गलत है। Ability to read words correctly, तो हम शुद्ध साफ नहीं बोलना पढ़ाना चाहते, धीरे धीरे बच्चे खुद ही शुद्ध बोलने की शुरुआत कर देंगे, हम उनकी प्रैक्टिस करना चाहते हैं, उनके कौशलों का विकास करना चाहते हैं। तो इसका सही आंसर बी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम।
Dictation does not help learners to, तो जो हमारी डिक्टेशन होती है, इमला, इमला आपने पढ़ी होगी, आपके स्कूल में इमला बोली जाती होगी और आप लिखते होंगे। तो इमला डिक्टेशन किस चीज़ में बच्चों की हेल्प नहीं करती, तो नेगेटिव ढूंढना है हमें, ध्यान रखना, नोट है इसमें। इंक्रीज देयर कंसंट्रेशन, जो डिक्टेशन है वो बच्चों की कंसंट्रेशन इंप्रूव करती है, इसका बारे में कुछ नहीं कह सकते अभी हम। इम्प्रूव देयर Reading Skill, तो डिक्टेशन बच्चों की Reading Skill को इम्प्रूव करती है। देखो डिक्टेशन बच्चों की राइटिंग स्किल और इस जो हमारी लिसनिंग स्किल होती है उसको इम्प्रूव करती है। डिक्टेशन में, इमला बोलने में एक टीचर कोई पैराग्राफ बोलता है, बच्चे उसे सुनते हैं और सुनकर लिखते हैं, तो बच्चे सुन रहे हैं और लिख रहे हैं, इसमें बच्चों का लिसनिंग स्किल और राइटिंग स्किल इंप्रूव हो रही है, लेकिन यहाँ पर Reading Skill तो बिल्कुल भी इम्प्रूव नहीं हो रहा। इम्प्रूव देयर स्पेलिंग, स्पेलिंग भी सही हो सकती है यहाँ से बच्चों की। एनहेंस देयर लिसनिंग कंप्रहेंशन, तो लिसनिंग स्किल भी यहाँ पर इंप्रूव हो रही है बच्चों की, लेकिन बी तो बिल्कुल भी इंप्रूव नहीं हो रहा। अब हम एक पर भी सही लगा सकते हैं कि बच्चों की कंसंट्रेशन भी इंप्रूव हो रहा होगा, क्योंकि हमें पता है बी वाला तो बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं होता डिक्टेशन से। नेक्स्ट है हमारा प्री रीडिंग टास्क जो होते हैं उनका क्या अर्थ होता है। अभी अभी हमने पढ़ाया है कि रीडिंग सेशन की शुरुआत से पहले जो हल्के फुल्के टास्क टास्क होते हैं उनका क्या अर्थ होता है। तो आर मेंट फॉर, तो हमें यहाँ पर बताना है प्री रीडिंग टास्क का क्या मतलब होता है। Giving the meaning of giving the meaning, giving the meaning of giving the meaning, अच्छा ये दो बार आ गया। Giving the meaning of difficult words and phrase, हम शुरुआत में ही बच्चों को शब्दार्थ करा रहे हैं, ये तो गलत है। शब्दार्थ हम शुरुआत में क्यों कराएंगे, अपने सेशन के लास्ट में बात करेंगे शब्दार्थ की। तो हम introducing the main idea and motivating the learners, ये हो सकता है। हम बच्चों को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं उस आइडिया से जिसके बारे में आज हम रीडिंग करने वाले हैं और मोटिवेट कर रहे हैं, ये हो सकता है। Explaining the grammatical items used in the reading test, बच्चों के पढ़ने से पहले ही हम उस टेक्स्ट के बारे में बच्चों को ग्रामर बता रहे हैं कि कौन कौन से ग्रामर के रूल यहाँ पर लगे हुए हैं, वो तो गलत है। हम बच्चों को एक तरह से पढ़ना सिखा रहे हैं तो उसमें हम बस उन्हें मोटिवेट वगैरह करेंगे। इवेलुएटिंग द Reading Skill, अब हम इवेलुएट कैसे कर लेंगे जब तक हमने उन्हें पढ़ाया ही नहीं है। बच्चे जब पढ़ने वाला एक्टिविटी कर लेंगे उसके बाद ही तो हम बच्चों के इवेलुएट करेंगे, मूल्यांकन करेंगे बच्चों का। तो ये सारे गलत हो जाते हैं यहाँ पर। हमारा सही आंसर क्या है, सही आंसर हो जाता है B, introducing the main idea and motivating the students. Next question है हमारा प्री रीडिंग एक्टिविटी का क्या अर्थ होता है। सेम क्वेश्चन आ गया यहाँ पर भी। टास्क बिफोर टीचिंग रीडिंग, मतलब हम बच्चों को पढ़ना सिखाने से पहले टास्क दे रहे हैं, काम करने के लिए दे रहे हैं, ये गलत बात है। कनेक्टिंग देयर प्रीवियस नॉलेज, And taking the learners into the text, ये हो सकता है। हम बच्चों की प्रीवियस नॉलेज को कनेक्ट कर रहे हैं और उसको लेकर टेक्स्ट बना रहे हैं जिसे बच्चे पढ़ेंगे, तो बच्चों की प्रीवियस नॉलेज को अगर हम यूज कर रहे हैं तो वो अच्छी बात है। यहाँ पर हम प्री रीडिंग टास्क में ये काम करते हैं, बच्चों की प्रीवियस नॉलेज वगैरह को जानते हैं। Connecting the whole class with one another, ये गलत है। Giving information about the writer, writer के बारे में क्यों बताएंगे हम, हमें बच्चों को पढ़ना सिखाना है, राइटर के बारे में उन्हें एक्सपर्ट थोड़ी बनाना है। तो इसका सही आंसर भी हो जाता है कि बच्चों की प्रीवियस नॉलेज की जानकारी वगैरह हमें हो जाती है। स्कैनिंग एंड स्कीमिंग क्या चीज़ होती है, reading, writing, speaking and thinking, तो ये रीडिंग से रिलेटेड होता है। स्कैमिंग, स्कैनिंग एंड स्कीमिंग हमारा रीडिंग से रिलेटेड होता है। इसका सही आंसर ये हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ स्टूडेंट्स, एक छात्र, a student read through an article in newspaper to get the overall idea of the article, what is practice known as. अब देखो एक बच्चे ने क्या किया है, न्यूज़पेपर में से कुछ पढ़ा है, तो वो कौन सी रीडिंग है, एक तो वो एक्सटेंसिव रीडिंग हो सकती है और दूसरा हमारा स्किमिंग हो सकती है। Skimming, Scanning नहीं होगी, Skimming, Skimming और एक्सटेंसिव रीडिंग होगी, उन दोनों में से एक होगा, जो भी आएगा हमारा उसको उत्तर में लगा देंगे हम। डी आया हुआ है स्कीमिंग, तो स्कीमिंग हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jatin Raghav is reading fast looking for a specific information. जब भी हम स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन किसी एक विशेष चीज़ को ढूंढते हैं पढ़ते टाइम, तो वो हमारा स्कैनिंग होता है। स्कैनिंग मतलब डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, silent reading is encourage because. Silent reading हम क्यों पढ़ा कराते हैं, क्या लाभ होता है उसका? मीनिंग मेकिंग होती है, ये होती है क्योंकि बच्चे पढ़ते टाइम बच उनका जो शब्द लिखे हुए हैं उनका अर्थ निकालते हैं। प्रमोट मेमोराइजिंग, रटना नहीं बढ़ाती है। गुड फॉर टीचर, टीचर का हमें कुछ लेना देना नहीं है, दूसरों को डिस्टर्ब नहीं करती है, सारी गलत चीज़ें हैं। तो जो Silent Reading होती है वो मीनिंग मेकिंग होती है, बच्चे अर्थ निकालते हैं इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, reading magazine, comics, short stories and novel, ये क्या है? अगर हम ये सारी चीज़ पढ़ रहे हैं ये एक्सटेंसिव रीडिंग है, इनसे हमें आनंद की प्राप्ति होगी और एक्सटेंसिव रीडिंग में हमें आनंद की प्राप्ति होती है। तो ये आज की हमारी क्लास थी, आज का हमारा टॉपिक था। I hope ctet के इस टॉपिक को आप समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने ctet ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। ctet की सभी सब्जेक्ट की इसी तरह से डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.